नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो Helio G70 वाला दुनिया का सबसे पहला स्मार्टपोन है Realme C3 और यह बला स्मार्टपोन लांच हुआ है 7000 रूपए के आसपास 7000 रूपए के आसपास ओफर में एक और स्मार्टपोन है जिसका नाम है Realme 2 Pro जो मैं भी इस्तमाल कर रहा हूँ तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा अगर आपके पास Snapdragon 660 वाला कोई स्मार्टपोन है क्या आपको उसके बदले Helio G70 वाला स्मार्टपोन लेना चाहिए या फन नहीं तो चले शुरू करते आज का वीडियो और यह वीडियो शुरू करने से पहले अगर यह वीडियो को पसंद आए तो वीडियो के लाइक दे देना अगर वीडियो ना पसंद आए तो वीडियो एक डिजलाइक दे देना तो चले शुरू करते आज का वीडियो हिल्यो जीसेपेइंटी और स्टावर्डστε從 660 दोनों प्र describing शुरू करेंगे दोनों का प्रोस्टेसब्स आर्गिटेक्चर को देखे helps हिल्यो जीसेपेपेंटी बाना है 12 nm आर्गिक्टेक्चर पर करें तो पावर डेपिशेंस के मावले में Helio G70 बेटर होगा Helio G70 लॉँच हुआ है Quattr 1 2020 पे और इसका जो मॉडल नेम बो भी है Helio G70 और Snapdragon 660 लॉँच हुआ था Quattr 2 2017 में मतल लगबग 20 साल पहले और इसका मॉडल नमबर है SDM 660 अब हम देखते हैं 200 प्रोसेजर का Core Configuration Helio G70 में 2 High Performance Cortex A75 कोरे जिसका स्पीड है 2.0 GHz और 6 Low Performance Cortex A55 कोरे जिसका स्पीड है 1.7 GHz और Snapdragon 660 में 2 Gen पूराना High Performance Cortex A73 कोरे जिसका स्पीड है 2.2 GHz और Lower Core में भी 2 Gen पूराना Cortex A53 कोरे जिसका स्पीड है 1.8 GHz तो Core Configuration के मामले में Obviously Helio G70 बेटर है क्योंकि इसमें Better Generation Core इस्तमल हुआ है अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का Maximum Display Support और Video Playback Capability Helio G70 में Maximum Full HD तक का Display का Support है और इसमें 2K Ultra HD Quality में हम Video Playback कर सकते हैं Snapdragon 660 में Quad HD Plus तक का Display का Support है और इसमें 4K Quality में भी Video Playback कर सकते हैं इसमें Video Playback और Display Quality के मामले में Obviously Snapdragon 660 बेटर है अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का Network Connectivity Helio G70 में Cat 7 Download Link है जिसका Speed है 300 Mbps और Cat 13 Upload Link है जिसका Speed है 150 Mbps लेकिन Snapdragon 660 में Cat 12 Download Link है जिसका Speed है 600 Mbps और Cat 13 Upload Link है जिसका Speed है 150 Mbps और दोनों में Bluetooth 5.0 का Support है तो इसका मदलब Network Connectivity के मामले में Snapdragon 660 बेठर है अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का Maximum Camera Support Helio G70 और Snapdragon 660 दोनों में Single Camera में 48 Mbps और Dual Camera में 16-16 Mbps का Support है तो Camera Support के मामले में दोनोर प्रोसेसर बिल्कुल Same अब हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का Maximum Memory Type Support Helio G70 में जो Memory Type Support है वो है EMMC 5.1 तो Snapdragon 660 में हमें EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों ही Support है इसका मदलब Maximum Memory Type Support के मामले में Snapdragon 660 बेटर है और अगर मैं दोनोर प्रोसेसर के Maximum Ram Type Support के बात करू तो इसमें आप देख सकते Helio G70 में Dual Channel LPDDR4X RAM का Support है जिसका Speed है 1800 MHz Snapdragon 660 में भी हमें Dual Channel LPDDR4X RAM का Support है लेकिन उसमें जो Speed वो थोड़ा से ज्यादा वो है 1866 MHz तो इसका मदलब Better RAM Speed के मामले में Snapdragon 660 बेटर है तो दोनोर प्रोसेसर के बीच में कॉंपेर्जन करने का सबसे आसंतरीका है Antutu Benchmark score, Geekbench score और GPU score अब हम देखेंगे दोनोर प्रोसेसर का Antutu Benchmark score क्या है Helio G70 का Antutu version 8 का score है 1,91,000 जो कि आकरका Realme C3 का score है Snapdragon 660 का Antutu version 8 का score है 1,79,000 जो कि आकरका Redmi Note 7 का score है तो देख सकते Antutu score के मामले में Helio G70 बस थोरा सा आगे है आप हम देखेंगे दोनोर प्रोसेसर का Geekbench score तो Geekbench ver connects version 5 में Helio G70 single core में score करता है 3,51 और multicore में score करता है 1,2,5,6 और Snapdragon 660 single core में score करता है 3, truck सिंगil core में score करता है 3,34 और multicore में score करता है 1,2,9,5 तो Geekbench score के मैं pierwsएforme में Helio G70 बस थोरा सा आगे आप हम देखें दोनोर प्रोसेशर का graphiscard capability Helio G70 में जो graphiscard है उसका नाम है Mali G52 MC2 और Snapdragon 660 में जो graphiscard है उसका नाम है Adreno 512 Helio G70 में जो graphiscard उसका score है 37,000 और Snapdragon 660 में जो graphiscard का score है 35,000 तो अब देख सकते हैं कि Helio G70 में जो graphiscard भो भी बस थोरा सा ही आगे ये Snapdragon 660 से और यहाँ पर मैं आपको एक और ग्राफिस कार्ट स्कोर दिखाना चाहता हूँ जिसे क्याते Centurion Mark Centurion Mark में Helio G70 ने स्कोर की है 81.6 और Snapdragon 660 ने स्कोर की है 79.1 तो इस मामले में भी Helio G70 का जो ग्राफिस कार्ट बबस थोरा से आगे तो आप बाड़ी इस वीडियो के Conclusion की अपने पूरे वीडियो में देख लिया Helio G70 हर एक मामले में Snapdragon 660 से अब्यसले आगे लेकिन उतना भी ज़्यादा आगे नहीं कि अगर आपके पास Snapdragon 660 बाला स्मार्टफोन है तो अब उसके बाड़ एक Helio G70 बाला स्मार्टफोन ले इसलिए मैं कहाना चाहूंगा Snapdragon 660 और Helio G70 दोनों का ही जो पार्फोर्मेंस वो लगबग सेमी होगा बस G70 थोड़ा सा आखे CPU और GPU के मामले में तो आज का वीडियो ही तक उमीदे एक कॉंप्रिसर आपको पस्तना होगा फ्यूचर में आपको ऐसे कॉन-कॉन से कॉंप्रिसर देखना चाहते है मुझे निचे कॉंप्रिसर में बताना मैं उसके वाल वीडियो ज़र बनाऊंगा तो मिल तक लीडियो वीडियो तक स्टेटुड और ऑल्लाइज रमेबर थिंपोजिटी पोजिटी थैंकी